माग मास का महात्मे चोथा अध्याय स्री बसिष्ट जी कहने लगे कि हे राजन अब मैं माग के उस महात्म को कहता हूँ जो कार्थ बिढ के पुछने पर दत्ता द्रे ने कहा था जिसमें साक्षात विश्णू के रूप स्री दत्ता द्रे सत्य परवत पर रहते थे तब महिस्मती के राजा सहस्त्रार जुन ने उनसे पूछा कि हे योगियों में स्रेष्ट दत्ता त्रे जी मैंने सब धर्म सुने अब आप किरपा करके मुझे माग मास का महात्म कहिए तब कहने लगे दत्ता त्रे जी कि जो नारज जी से ब्रंभा जी ने कहा था वही माग महात्म मैं तुम से कहता हूँ इस कर्म भूमी भारत में जन्म लेकर जिसने माग असनान नहीं किया उसका जन्म निस्फल गया भगवान की परसनता पापों के नास स्वर्ग की प्राप्ती के लिए माग असनान अवस्य करना चाहिए यदि यह पुष्ट और सुद्ध सरीर माग असनान के बिना ही रह जाए तो इसकी रक्षा करने से क्या लाब जलमे बुलबुले के समान मक्खी जैसे तुक्ष जन्तु के समान यह सरीर माग असनान के बिना मरन समान है विश्णु भगवान की पूजा ना करने वाला ब्रहमन बिना दक्षिना के स्तराद ब्रहमन रहित छेत्र आचार सहित कुल ये सब नास के बराबर है गर्व से धर्मका, क्रोध से तपका, गुरुजनों की सेवा ना करने से इस्तरी तथा ब्रहमचारी और बिना जली अगनी से हवन और बिना साक्षी के मुक्ती का नास हो जाता है जिविका के लिए कहने वाली कता, अपने लिए ही बनाए हुए भोजन की क्रिया, सुद्र से भिक्षा लेकर किया हुआ यग्य और कंजूस का धन, यह सब नास के कारन है बिना अभ्यास और आलशे वाली बिद्या, असत्य वानी विरोद करने वाला राजा, जिविका के लिए तिर्थ यात्रा, जिविका के लिए ब्रत, संदेह यूक्त मंतर का जब ब्यग्रचित होकर जब करना, बेद ना जानने वाले को दान देना, संसार में नास्तिक मत ग् करना स्रद्धा बिना धार्मिक क्रिया यह सब बेर्थ है और जिस तरह दरिद्र का जीना बेर्थ है उसी तरह माग असनान के बिना मनुस्य का जीना बेर्थ है ब्रह्म घाती सोना चुराने वाला मदिरा पीने वाला गुरु पत्नी गामी और इन चोरों की संगती करने वाला म जल कहता है कि सुरियोदे से पहले जो मुझसे स्वनान करता है मैं उसके बड़े से बड़े पापों को नश्त करता हूँ महा पातक भी स्वनान करने से भंश्म हो जाते हैं मागमास के असनान का जब समय आ जाता तो सब पाप अपने नास के भैसे का जाते हैं जैसे मेगों से मुक्त होकर चन्दरमा प्रकास करता है वैसे ही स्रेष्ट बनु से माग मास में असनान करके प्रकास मान होते हैं काया वाचा मनसा से किये हुए छोटे या बड़े नए या पुराने सभी पाप असनान से नश्ट हो जाते हैं आलस में बिना किये जाने जो पाप किये हूँ वह भी नास को प्राप्त होते हैं जिस तरह जन्म जन्मांतर के अभ्यास से आध्यात्मिक ज्यान की प्राप्ति होती है उसी तरह जन्मांतर अभ्यास से ही माग असनान में मनुस्य की रुची होती है और यह और पवित्रों को पवित्र करने वाला बड़ा तप और संसार रूपी की चड़ को धोने की पवित्र वस्तू है हे राजन जो मनवानचित फल देने वाला माग असनान नहीं करते वह सूरे चंद्र के समान भोगों को कैसे भोग सकते हैं तो माग मास महात्म अध्याय चार समावत हुआ कल हम आपसे अध्याय पांच के साथ मिलेंगे हर हर महादेब पसंद आए तो लाइक कर सब्सकाइब करें धर्निवाद